मुश्किल तो लग रहा है, क्योंकि ये मतलब एक डिजिटल वर्चुअल करेंसी को यहाँ पर अडॉप्ट करना एज ए नेशनल करेंसी बहुत बड़ी बात हो जाएगी। पर ठीक है, स्टिल हम लोग देख सकते हैं कि क्या क्या ऐसी इंटरेस्टिंग चीज़ें यहाँ पर मेनेट लाइव होने के बाद होने वाली है, क्योंकि बहुत सारे दोस्तों को अभी भी पता नहीं है कि उनको सिर्फ यही पता है कि मेनेट में हम लोग एक तो ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ट्रेड कर सकते हैं, एक्सचेंज कर सकते हैं और विड्रॉल ले सकते हैं, बट उसके अलावा और आप लोग क्या कर सकते हैं तो आपके स्क्रीन के ऊपर है, आप लोग देख सकते हैं कितने सारे यहाँ पर फर्म्स हैं, कितने सारे बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशंस हैं, बिजनेसेस हैं। यहाँ पर इन्होंने आप लोग देख सकते हैं पोर्ट्रे किए हुए इमेज के अंदर। सो अमेज़न हो गया, फेसबुक हो गया, उबेर, अलीबाबा, ट्रिप एडवाइज़र, मतलब हर एक इंडस्ट्री का यहाँ पर फर्म है, ठीक है, हर एक इंडस्ट्री का एप्लीकेशन है। सो ये सारे जितने भी इंडस्ट्रीज है, जितने भी सारे बिजनेसेस है दोस्तों, यहाँ पर हम लोग इनके प्रोडक्ट्स का यूज़ करते हैं, चाहे वो ट्रिप एडवाइज़र हो। सो यहाँ पर ट्रैवलिंग के लिए कुछ इनके प्रोडक्ट्स का यूज़ करेंगे, राइट। जैसे कि आपको कहीं से कहीं ट्रैवल करना हो तो आप लोग इस प्लेटफॉर्म पे जाके क्या करेंगे, टिकट्स की बुकिंग करके ईजिली अपने लिए ट्रैवल कर सकते हैं। सो ये बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट हो जाता है। सो अभी सारी चीज़ें ऑनलाइन हो चुकी है, राइट। अभी कोई ऑफलाइन चीज़ों में यहाँ पर फोकस नहीं करते। हाँ, जो पॉपुलेशन को पता नहीं है ऑनलाइन चीज़ें कैसी वर्क करती है, जो थोड़ा सा डरते हैं, इसके रिगार्डिंग अवेयर नहीं है, वो ज़रूर सोचते हैं कि हमें अभी भी ऑफलाइन ही करना चाहिए। बट जो यंग जनरेशन है अभी भी कम्प्लीटली ऑनलाइन की तरह यहाँ पर चल रहा है, right. So Facebook, Uber, Alibaba. So trip advisor की एक बात हो गई, एक इंडस्ट्री की, ट्रैवल्स की बात, ट्रैवल इंडस्ट्री की बात हो गई। अलीबाबा जो प्लेटफॉर्म है, अभी ये जो प्लेटफॉर्म है अलीबाबा, अमेजॉन, ईबे, ये ई कॉमर्स साइट्स है, राइट। यहाँ से हम लोग बहुत सारे प्रोडक्ट्स को ऑनलाइन परचेज भी कर सकते हैं, एक्सचेंज भी कर सकते हैं, सेल भी कर सकते हैं, सेलर्स सेल भी करते हैं, राइट। सो ये सारे प्रोडक्ट्स यहाँ से परचेस करते हैं हम लोग, राइट, इनका यूज़ करते हैं। उसके बाद उबेर अगर हम देखेंगे तो ये इनकी टैक्सी सर्विस का यूज़ करते हैं। ट्विटर पे हम लोग सोशल मीडिया मतलब अवेयरनेस यहाँ पर क्रिएट होता है। और भी कई सारी चीज़ें हैं, फ्लिकर, बिंग, स्काइप, टिमनी, ये है मतलब ये पूरा कवर करना मुश्किल है। सो ये सारे जितने भी प्रोडक्ट्स हैं इनका हम लोग रियल लाइफ में यूज़ करते हैं। सो कहीं ना कहीं यहाँ पर हम लोग जैसे कि प्रोडक्ट्स का यूज़ करेंगे तो उसके लिए कुछ वो लोग चार्ज भी लेंगे हमसे। सो वो लोग अगर चार्ज लेते हैं तो वो कैसे लेते हैं, एक तो आपसे यूएसडीटी में लेंगे जो यूएस का फिएट करेंसी है डॉलर, और एक तो आईएनआर हमारे इंडिया का फिएट है आईएनआर इंडियन रुपीज़। बट अभी हम लोग जब भी यहाँ पर ट्रांजेक्शन करते हैं आईएनआर में या तो यूएसडीटी में, सो यहाँ पर कहीं ना कहीं थर्ड पार्टी का इन्वॉल्वमेंट होता है। फ़ोन पे हो गया, यूपीआई हो गया, या तो डेबिट कार्ड हो गया, बैंकिंग सिस्टम आ गया, कहीं ना कहीं ये थर्ड पार्टी हो गया। तो हमारे मनी को कौन कंट्रोल कर रहा है, थर्ड पार्टी कर रहा है, हम नहीं कंट्रोल कर रहे हैं। हम सिर्फ यहाँ पर ट्रांजेक्शन कर रहे हैं और वो वेरीफाई कर रहे हैं, वेरीफाई करने के बाद सक्सेसफुली प्रोसीड कर रहे हैं। उसके लिए टाइम भी लगता है।
सो ये सारी चीज़ों से बचने के लिए अभी हो सकता है आने वाले समय में गूगल, गूगल पे हो गया, फ़ोन पे हो गया, ये आपसे अगर आपको किसी प्लेटफॉर्म पे फिफ्टी रुपीज़ का ट्रांजेक्शन करना हो तो वो आपसे सिक्सटी रुपीज़ लेंगे, टेन रुपीज़ फीस लेंगे। तो ये कैसे चलेगा मेरे भाई? और ये आगे जाके होने ही वाला है। ये सर्विसेज का जितने भी हम लोग यूज़ कर रहे हैं ना, इसकी आदत लगने के बाद ये सारी चीज़ें होने ही वाली है कि वो आपसे सीधा दस बीस तीस रुपीज़ भी एक्स्ट्रा लेने को कम नहीं करेंगे। सो ये होने से अच्छा कि हम लोग हमारे मनी के ऊपर हमारा ही कंट्रोल रहे और डिसेंट्रलाइज वे में हम लोग सारी चीज़ों का यहाँ पर बड़े इजीली यूज़ करें विदाउट एनी कॉस्टिंग, एकदम लाइटनिंग स्पीड ट्रांजेक्शन। मतलब कई सारी सर्विसेज डिसेंट्रलाइज में ऐसी होगी जो कि बहुत ज़्यादा कम्प्लीटली एक नॉर्मल इंसान के लाइफ को बहुत ज़्यादा आसान करेगी, ऐसी वो चीज़ है। तो ये सारी चीज़ों का यूज़ करने के लिए हमें करना होगा डिसेंट्रलाइज प्लेटफॉर्म का यहाँ पर यूज़। और वो डिसेंट्रलाइजेशन कौन ला रहा है? वो है ये क्रिप्टो करेंसी। चाहे वो पाई कॉइन हो, चाहे वो Bitcoin हो, चाहे वो ट्रॉन हो, कोई भी ले लो, सिर्फ डिसेंट्रलाइज फॉर्मेट होना ज़रूरी है इस आगे के आने वाले लाइफ में। अगर आपको इन्फ्लेशन को मात देना है, महंगाई को मात देना है, तो डिसेंट्रलाइज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर ये गूगल पे, फ़ोन पे वगैरह चार्जेस आपसे लेने लग गए ना हमारे जैसे कॉमन मैन से, तो वाट लगने वाली है। सो, इससे अच्छा हम लोग जल्द से जल्द ये सारी चीज़ों को अडॉप्ट करेंगे। इसीलिए भी गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा सपोर्टिव भी है इन सारे मामले में। सिर्फ वो इनसिक्योर कहाँ पे कि यहाँ पर कहीं ना कहीं एक थ्रेट है मार्केट के अंदर जो बहुत ज़्यादा यहाँ पर बड़े लेवल पे क्रिएट होने के चांसेस बन जाते हैं क्रिप्टो करेंसी को लेकर, वो है टेररिज्म। सो, उससे भी अगर गवर्नमेंट को बचना है तो बहुत सारे ऐसे सिचुएशंस हैं जिनको हम लोग टैकल कर सकते हैं, जिनका हम सर्विस का यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि इंटरनेट भी ऐसी ही चीज़ थी, स्टार्टिंग में जब भी आई थी तो स्कैम्स तो इंटरनेट पे भी हो रहे थे, अभी भी हो रहे, बट सिचुएशन को टैकल किया गया, O T P, two factor authentication, सारी चीज़ों को यहाँ पर इंट्रोड्यूस करते गए, सिक्योरिटी बढ़ाई गई और अभी तो काफ़ी आसानी से बहुत सारे लोग, मतलब जिनको पता भी नहीं है वो भी यूज़ कर रहे हैं। सो ऐसी चीज़ें सेम यहाँ पर क्रिप्टो करेंसी के साथ होने वाली। सो ये सारी प्लेटफॉर्म्स के ऊपर आप लोग इजीली पेमेंट कर पाएंगे, ट्रांजेक्शन कर पाएंगे, रैपिड यूज़ कर पाएंगे पाई कॉइन के थ्रू या तो अदर क्रिप्टो करेंसी के थ्रू। बट इन सब में ये जो पाई कॉइन की यूटिलिटीज़ है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और आउट परफॉर्म करने वाली सारी यूटिलिटीज़ है। तो हो सकता है ऐसा, अगर मतलब होने के चांसेस है, बिलीव वाला खेले, इम्पॉसिबल ऐसा कुछ भी नहीं है, पॉसिबल अगर हो जाता है सो बहुत ज़्यादा रफ्तार से इसकी प्राइस बढ़ने वाली है, यकीन करिए। सो यस, इन्फॉर्मेशन दोस्तों आपको अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना, अपने टीम मेंबर्स के साथ भी ज़रूर शेयर कर देना यार, क्योंकि उनको कॉन्सेप्ट क्लियर होगी तो वो भी लगातार यहाँ पर अर्निंग करते रहेंगे और उनकी तरफ से भी आपकी अर्निंग होने में, बढ़ने में आपकी हेल्प होती रहेगी। सो मेननेट फेज के रिगार्डिंग आपको बहुत ज़्यादा सिंपली यहाँ पर एक्सप्लेन भी कर दिया कि क्या क्या ऐसी इंटरेस्टिंग चीज़ें होने वाली है। और ये तो कुछ भी नहीं है, तो स्टार्टिंग रहेगा, इसके आगे भी आपको बहुत सारी चीज़ें वेब थ्री के बेसिस पे देखने को मिलने वाली, मेटावर्स देखने को मिलेगा, बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि कंप्लीटली इंटरेस्टिंग है। सारे लाइव प्रोसेस, सारे लाइव वेरिफिकेशंस आपको यहाँ पर इसी हर्ष क्रिप्टो इंडिया यूट्यूब चैनल पे अप टू डेट बेसिस पे ऑफिशियल कंटेंट के साथ मिलते रहेंगे। चैनल पे आप पहली बार अगर जुड़े रहेंगे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है ताकि कोई भी ऐसा legit and genuine platform earning source आ जाता है सो सबसे पहले हमारा वीडियो आपकी तरफ पहुंच जाना चाहिए और सबसे पहले ही प्रोसेस में कंप्लीटली स्लॉट में आपका ही लाभ इसका होना चाहिए। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। Till that good bye and take care.